यह फिर नई वीडियो हमारे ऑप्थ इन गायनी इंस्ट्विमेंट सीरीज में इस वीडियो में देखने जाएं बलेक यूटियाइट क्यूरिट इसमें जो सेंट्रल होता है सेंट्रल साफ्ट अलब साफ चेंट्रल होता है वन शारप मतब एक एंड शार्प होगा एंड वन मतब और दूसरा हैं ब्लंट होगा अब इसका जो यूजेज हैं इन गैनेकलोजी फॉर डाइगनोस्टिक परपस में हम यूज करते हैं प्राइमरी और सेकेंडरी infertility for ovulation detection tuberculosis endometriosis abnormal utriane bleeding AUB endometrial hyperplasia endometrium carcinoma carcinoma cervix secondary amnorea और post menopausal bleeding therapeutic use में dysfunctional utriane bleeding जैसा बींगा बताई DUB और assurman syndrome to remove embedded inutriane intriutriane devices अब इनश्टिक्स में देखेंगे तो MTP चेक कट्रेस, ब्लंट कट्रेस इन एवर्शन और सेकेंड सेकेंड पोस्पार्टम हैम्रेज इस पीपी एच सब इन्वानुशन अब आप पिक्चर देख सकते हैं यह जो सेंट्रल है वो साफ साफ सेंट्रल ही है और एक इंड ब्लंट और दूसरा इंड शार्प है इसका इंडिकेशन के मतलब किस काम का इसका उप्योग आता है तो डियाग्नोसिस और डिस्फंक्शन उट्राइन ब्रीडिदिंग और सेकेंड इन्वानुशन और लिंफो प्रोलिफरेटिव डिजीजेजेज हम रिकुनाइज करते हैं कि प्राइमरी इम्मिनो डिफिशें किसी है या नहीं है और और अल्सो एक्ट एस युटेराइन साउंड की तरह उप्यों किया सकता है और डियाग्नोसिस और इंडोमेटिल कार्शियनोमा जैसा कि आप देख सकते हैं पिक्चर में थैंक्यू